हेलो गार्डनर्स, अभी रेनी सीज़न जाने को है और विंटर सीज़न आने को है। इस समय सभी गार्डनर्स अपने गार्डन की क्लीनिंग करने में, नया सेटअप करने में, कुछ प्लांट निकालने में और कुछ प्लांट लगाने में लगे हुए हैं और विंटर सीज़न की तैयारी स्टार्ट हो गई है और इसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है विंटर सीज़न के सीड लगाना। अभी हम सीड लगाएँगे तभी तो विंटर में खूबसूरत से फ्लावर पाएँगे और हर गार्डनर के लिए विंटर सीज़न सबसे ज़्यादा खूबसूरत होता है, इंजॉयबल होता है, क्योंकि इसी सीज़न में हमें सबसे प्यारे प्यारे से फ्लावर अपने गार्डन में देखने को मिलते हैं। तो आज मैं आपसे ऐसे ही प्लांट के बारे में शेयर करने वाली हूँ। इस लिस्ट में मैंने सबसे पहले रखा है डायंथस प्लांट को। डायंथस प्लांट सीड से काफ़ी इजीली ग्रो हो जाते हैं और ये इतने सारे कलर्स में आते हैं कि यदि आप सिर्फ डायंथस के प्लांट अपने गार्डन में ऐड कर लेते हैं तो आपको किसी और प्लांट की कमी महसूस नहीं होती है। ये काफ़ी सारे कलर्स वैरायटी में आते हैं। ये सिंगल पेटल और डबल पेटल में भी आते हैं। तो जो डबल पेटल में आते हैं उन्हें कार्नेशन कहा जाता है, लेकिन दोनों की जर्मिनेशन प्रोसेस सेम है, तो आप दोनों को ही इस समय अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। और नेक्स्ट है कैलेंडुला प्लांट। कैलेंडुला भी विंटर सीजन का बहुत ही खूबसूरत प्लांट है। ये काफ़ी इजी टू ग्रो है। इनके सीड सात से आठ दिन में जर्मिनेट हो जाते हैं। ये प्लांट ईडेबल भी होता है। इस प्लांट की काफ़ी ज़्यादा मेडिसिनल वैल्यू भी है, इसलिए इस प्लांट को आप अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करिए। और ये light yellow, dark yellow colour में आता है और येलो कलर पॉलिनेटर्स को अट्रैक्ट करता है। यानी आप इस प्लांट को अपने गार्डन में ऐड करते हैं, मतलब आप पॉलिनेटर को अपने करीब बुला रहे हैं। नेक्स्ट प्लांट है एलायसम का। एलायसम भी विंटर सीजन का बहुत ही खूबसूरत प्लांट है और ये सीड से काफ़ी इजीली ग्रो हो जाता है। इसे आप एक बार अपने गार्डन में ऐड कर लेते हैं तो ये सालों साल आपके गार्डन में बने रहेगा, क्योंकि इस प्लांट के सीड जहाँ जहाँ पे गिरते हैं इनका जर्मिनेशन का टाइम आने पर वो अपने आप ही ग्रो हो जाते हैं। यानी एक बार आप इस प्लांट को ला लीजिए और फिर वो हमेशा के लिए आपके पास बना रहेगा। नेक्स्ट है डहलिया का प्लांट। डहलिया की काफ़ी सारी वैरायटी ऐसी होती है जो ट्यूबर से ग्रो होती है और काफ़ी सारी वैरायटी सीड से ग्रो होती है। इनके सीड भी इस समय लगाए जा सकते हैं और फिर हम उसकी कटिंग लेकर भी ग्रो कर सकते हैं। यानी एक प्लांट से कई प्लांट बना सकते हैं। डेलिया भी विंटर सीज़न का बहुत खूबसूरत प्लांट होता है तो इनके सीड भी आप अभी लगा सकते हैं। और नेक्स्ट प्लांट है आइस प्लांट। इनकी पत्तियों और स्टेम्स में बारीक बारीक से क्रिस्टल होते हैं, जो बिल्कुल आइस की तरह ही लगते हैं, इसलिए इस प्लांट को आइस प्लांट कहा जाता है। ये भी सीड से काफ़ी आसानी से लग जाते हैं। इनका जर्मिनेशन सिर्फ़ तीन से चार दिन में ही हो जाता है और ये प्लांट इतने ज़्यादा फ्लावर देते हैं कि आपको इनके एक ही प्लांट से 100-200 फ्लावर एक दिन में मिल जाते हैं। तो इसे भी ज़रूर लगाइए। और नेक्स्ट प्लांट विंटर सीज़न का सबसे ज़्यादा खूबसूरत प्लांट है और ये हर गार्डन में होता ही है और नहीं होता है तो होना चाहिए। ये है पिटूनिया। पिटूनिया के इतने ज़्यादा कलर आते हैं, ऐसा कोई कलर नहीं है जो आपको पिटूनिया में देखने के लिए ना मिले। इसमें काफ़ी ज़्यादा वैरायटीज़ होती है। ये सिंगल पेटल, डबल पेटल दोनों में आते हैं, तो आप दोनों को ही इस समय लगा सकते हैं। इनके सीड का भी सात से आठ दिन में जर्मिनेशन हो जाता है और ये प्लांट हैंगिंग बास्केट के लिए काफ़ी आइडियल प्लांट है। ये छोटी सी बास्केट में भी लग जाते हैं, तो इन्हें भी आप अभी लगा सकते हैं। और नेक्स्ट प्लांट है एरेंथम का प्लांट। ये भी काफ़ी खूबसूरत प्लांट होता है। इनमें स्पाइक्स आती है जिनमें फ्लावर के बंच निकलते ही जाते हैं, तो इन्हें भी आप अभी लगा सकते हैं। और नेक्स्ट प्लांट है पेंजी का। ये बंदरों की शकल की तरह दिखने वाले फ्लावर बहुत ही खूबसूरत लगते हैं, काफ़ी सारे कलर्स में आते हैं और कुछ कुछ ये बटरफ्लाई जैसे भी लगते हैं। यानी आपके यहाँ बटरफ्लाई नहीं आती है तो आप इस फ्लावर को लगा लीजिए, आपको बटरफ्लाई की कमी महसूस नहीं होगी। और नेक्स्ट प्लांट है जीनिया। जीनिया की जहारा वैरायटी जो है वो साल भर ही फ्लावर देते रहती है और उसमें इतने ज़्यादा फ्लावर आते हैं ना, काफ़ी ज़्यादा फ्लावर आते हैं। तो आप इस समय जीनिया जहारा की वैरायटी को ऐड कर सकते हैं। और नेक्स्ट प्लांट है वर्बिना का। वर्बिना भी सीड से काफ़ी इजीली ग्रो हो जाता है। ये भी काफ़ी सारे कलर्स में आते हैं, जैसे purple, red, white, pink colour में। और ये प्लांट भी ना बंचेस में फ्लावर देता है, तो इसमें इतने ज़्यादा फ्लावर आते हैं कि पूरे पॉट को कवर कर लेता है और बहुत ही लो मेंटेनेंस प्लांट है, तो ये भी हर गार्डन में होना ही चाहिए, तो इसे भी आप अभी लगा सकते हैं। नेक्स्ट प्लांट है स्टॉक का। तो ये प्लांट भी स्पाइक्स में फ्लावर देता है। इनमें फ्लावर के बंच आते हैं, काफ़ी लंबी लंबी सी स्पाइक्स होती हैं।
और ये भी काफ़ी सारे कलर्स में आते हैं। ये सिंगल पेटल, डबल पेटल दोनों में ही आते हैं। तो जिन लोगों को सीडलिंग ट्रांसप्लांट करने में प्रॉब्लम आती है, उन लोगों को ये प्लांट ज़रूर लगाना चाहिए, क्योंकि इनकी सीडलिंग इतनी स्ट्रांग होती है कि इनके ट्रांसप्लांट करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है। तो इसे भी आप अभी लगा सकते हैं। और नेक्स्ट प्लांट है जो हर गार्डन में होता ही है, हर किसी का फेवरेट होता है, ये है मैरीगोल्ड का प्लांट। आजकल मैरीगोल्ड की भी काफ़ी ज़्यादा वैरायटी आने लगी है और ये ऑल सीजन ग्रो हो जाता है, तो इसे भी आप अभी लगा सकते हैं। अब फ्रेंड्स, इनके जर्मिनेशन की बात करें तो किसी भी सीड के जर्मिनेशन के लिए सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है टेम्परेचर। यदि सही टेम्परेचर नहीं है तो आप कितनी भी अच्छी क्वालिटी के सीड लेंगे तो उनका जर्मिनेशन आपको अच्छा नहीं मिलेगा। तो जब डे टेम्परेचर 10 से 25 डिग्री हो और नाइट टेम्परेचर 20 से 25 डिग्री हो, तभी आप इन सीड को लगाइए तो आपको जर्मिनेशन रेट बहुत ही अच्छा मिलेगा। आप पहले अपने यहाँ का टेम्परेचर चेक कर लीजिए, उसके बाद ही इन सीड को लगाइए।